मैं कुछ कते पढ़ता हूँ, कुछ मुक्तक पढ़ता हूँ, आप तक पहुंच जाए बात तो मुझे बताना कि हमारे हाथ में जो फूल है पत्थर न हो जाए मैं थोड़ा सा अपना रंग बदलता हूँ कि हमारे हाथ में जो फूल है पत्थर न हो जाए मुहले की किसी बेवा का दामंतर न हो जाए तरक्तों को अगर काटो इजाजत लो परिंदों से कि अपना घर बनाने में कोई बेघर न हो जाए और पिता की उम्र के लोग बैठे हैं आपको आपके पिता की यादों तक ले चलता हूँ चार पंकिया आप तक पहुचें क्या कहना किया कहना राक्साब वह और आगे की दो पंकिया अगर अच्छी और सच्छी लगे तो सब की हाँ उठागर दौाएं भी चाता हूँ कि समंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया हजारों छंद लिख तुलसी की चौपाई न छूपाया मुझे बच्पन में पापा ने छुआई थी जो कादों से जाजों से भी उड़कर मैं वो उंचाई न छूपाया वाह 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 वाँ ये हम संस्कृति का देश है हासे हिंदू मासे मुस्लिम तब कहीं देश एक होता है कि कहीं गीता महकती है कहीं कुरान जिन्दा है भले हों चीथड़े तन पर मगर इमान जिन्दा है अमीरों की तो नजरों में वो पेरिस और लंदन है किसानों और मजदूरों में हिंदूस्तान जिन्दा है एक और बुराई हमारे घरों में आने लगी है मैं इशारा करता हूं कि गरीबी बेबसी दोसो रुपए में डाल लेती है क्या कहना मुसीबत कैसी भी हो खुद को ऐसा धालेती है पिठाता है गरीब इन्सान सर पर बाप को मा को अमीरी प्यार करती है तो כुते पाले इश्वर कहां है भगवान कहां है सब धर्म अपना अपना पता बताते हैं एक पता इस फकीर का भी सुनना शायद आपको ठीक लगा इर्शाद कि जिसे खौबों में पाना हो नरीम भाई इतनी महिनत कि आपने इस मुशायरे कभी समिनन को विश्व लेबल पे पहुचाने के लिए मैं पूरे पांडाल से चाहता हूँ कि इस बार इतना बड़ा काम जो हिंदुस्तान क्या दुनिया में कहीं हुआ नहीं उसके लिए इन सब लोगों के लिए एक बार तालियां बजाएं पूरा पांडाल एक बार कि जिसे ख्वाबों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है क्या कहना क्या कहना कुछ लोगों के हाथ बने थोड़ा सा दिल को तकलीफ होती है शायरी की मैं फिल में आप बैठे है कि जिसे ख्वाबों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मेरा चहरा शेहर के एक दीवाने से मिलता है वो जिसको ढूडते फिरते हैं मंदिर और मस्जिद में वो खोजे से नहीं मिलता है खो जाने से मिलता है वाँ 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 कुछ लोग दोबारा सुनना चाहते हैं कि जिसे कितने लोग सुनना चाहते हैं मुझे बताएं हाथ उठागे कि जिसे ख्वाबों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो जिसको ढूड़ते फिरते हैं मंदिर ओर मसजिद में वो खोजे से नहीं मिलता है खोजाने से मिलता है वाह वाह कविता मिशन भी बन सकती है lum thick mission कैसे बनती है शायरी मिशन कैसे बनती है मैं चार पंग्तियां पोचाता हूँ आपता पोचे संजें भाई स्वाकत वे द नहे किसी इनसान का कल्यान कर देना फिस के बच्चे ने फिस से पूछा कि मां हम लोग पानी में क्यों रहते हैं जमीन पर क्यों नहीं रहते फिस ने का बेटा हम लोग फिस है ना इसलिए पानी में रहते हैं जमीन पर तो सेल्फिस रहते हैं तब कहना पता है कि तो सांसे बंद हो जाने पे आंखें दान कर देना और हर सरकार कहती है कि भुरूण अत्या मत करो, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, बेटियों का सम्मान करो, लेकिन कवी किस तरह बात कहता है, ने चार पंक्तियां पढ़ता हूं और आखरी पंक्ति पर दादरी का जन्मत स रखने जाता हूं कि वह अपने केमरे यसेज्दगी के सीन लेता है लेता है वह अपने चाहने riots के दुख्डे पिन लेता है यू सबसे अच्छा मेरे पास है वह दो पंक्तिया मैं शोकता हूं दाद αυτόशल कह से और दुख्ड़े पिन लेता है कभी भूले से बेटी गर्भ में तुम मार मत देना वो पेटी मारने वालों से बेटा छीना है बहुत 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 शुक्रिया बादरी बहुत बहुत शुक्रिया